लेकिन प्रधानमंत्री MEHNGAI का मां बोलने के लिए तैयार नहीं है, MEHNGAI का मां बोलने के लिए तैयार नहीं है। मरो तो मरो, आपका नसीब।
स्वागत है आपका National Dastak में, मैं हूं आपके साथ फरीद सैफी। कुछ लोग बोलते थे कि मोदी सरकार आने पर MEHNGAI कम हो जाएगी। कांग्रेस सरकार में MEHNGAI बढ़ने पर संसद और उसके बाहर प्रदर्शन करने वाले लोग अब खुद की सत्ता आने पर लोगों को लूट रहे हैं, अपने पूंजीपतियों दोस्तों को फायदा पहुंचा रहे हैं। यही सरकार जब सत्ता से बाहर थी तो MEHNGAI बेरोजगारी को लेकर खूब प्रदर्शन करती। जब लोगों ने इन्हें सत्ता में बिठाया तो ये अपना फायदा देखने लगी, अपने दोस्तों को फायदा पहुंचाने के लिए कंपनियों को प्राइवेट करने लगी। देश में बेरोजगारी बढ़ने लगी, गरीबी बढ़ने लगी, लेकिन सरकार अब सुनने को तैयार नहीं है। जिस जनता ने उन्हें सत्ता तक पहुंचाया था वही जनता सड़कों पर बैठी है, रोजगार मांग रही है, गरीबी से जूझ रही है, सरकार से अपील कर रही है कि उनकी बातें सुने, लेकिन सरकार अपने कान बंद कर चुकी है, किसी की भी बातें सुनने को तैयार नहीं है। देश का युवा सड़कों पे है, लेकिन मोदी सरकार को किसी से कोई फर्क नहीं पड़ रहा, क्योंकि सिर्फ इन्हें फर्क पड़ता है तो बस चुनावों से, जब ये घर घर जाकर झूठे वादे करते हैं, लेकिन चुनाव के बाद ये भूल जाते हैं कि जनता से इनका कोई रिश्ता भी है। जिस तरह से देश में लगातार MEHNGAI बढ़ रही है, उससे आम जनता बहुत परेशान है। घर का खर्चा नहीं चल रहा है, सैलरी इतनी मिलती नहीं है जितना खर्च हो जाता है। ऊपर से MEHNGAI की मार जो दिन ब दिन जनता पर पड़ रही है। जब पिछली सरकार में MEHNGAI बढ़ जाती थी तो कुछ लोग, जिसमें अक्षय कुमार और अमिताभ बच्चन शामिल हैं, वो MEHNGAI पर खूब ट्वीट करते थे, लेकिन अब जब MEHNGAI कंट्रोल के बाहर है तो ये लोग कुछ नहीं बोलते। इससे पहले अक्षय कुमार ट्वीट कर बोलते थे कि दोस्तों अब समय आ गया है कि हम अपनी पुरानी साइकिल निकाल लें, क्योंकि पेट्रोल का दाम फिर आसमान छूने वाला है। और साथ ही अमिताभ बच्चन बोलते थे कि वो दिन दूर नहीं जब लोग गाड़ी कैश से खरीदेंगे और पेट्रोल लोन लेकर भरेंगे। लेकिन अब MEHNGAI अपनी चरम सीमा पर है, लेकिन इन लोगों से दो शब्द नहीं निकलते। जिस तरह से लगातार MEHNGAI बढ़ती जा रही है, उससे गरीब लोगों पर कितना भार पड़ रहा है इसका अंदाजा नहीं लगाया जा सकता। पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ रहे हैं, सिलेंडर महंगा हो गया है, ऐसे में गरीब लोग कहाँ जाए, क्या खाएं। इसमें पुनीत कुमार सिंह लिखते हैं कि फिर हुआ पेट्रोल डीजल का विकास, 80 पैसे की बढ़ोतरी, 14 दिनों में 8.80 पैसे बढ़े दाम, प्रबल संभावना है कि अब की बार 150 पार। साथ ही मनोज लिखते हैं कि बीपी डायबिटीज की दवाओं के दाम सरकार खूब बढ़ा रही है ताकि जनता की बीपी बढ़ती रहे, लोगों का इलाज महंगा होता रहे, क्योंकि चुनाव परिणामों से बीजेपी जान चुकी है कि जनता को जितना दुख देंगे वो वोट उतना ही करेंगे, इसलिए डीजल पेट्रोल के दाम भी दिन दूना रात चौगुना गति से बढ़ाया जा रहा है। साथ ही जाने माने पत्रकार समीर अब्बास लिखते हैं कि 15 दिनों में थोड़ा थोड़ा करके 9.20 रुपए महंगा हुआ पेट्रोल।
अब आपको प्रधानमंत्री जी का एक वीडियो दिखाते हैं जो कि 2013 का है, जिसमें महंगाई को लेकर ही उस वक्त की मौजूदा सरकार को कोस रहे हैं। पहले आप ये वीडियो देखिए।
लेकिन प्रधानमंत्री महंगाई का मां बोलने के लिए तैयार नहीं है, महंगाई का मां बोलने के लिए तैयार नहीं है। मरो तो मरो, आपका नसीब।
देखा आपने, प्रधानमंत्री अपने पहले भाषणों में बोलते हैं कि अगर इसी तरह से महंगाई बढ़ती गई तो गरीब क्या खाएगा। वो आगे बोलते हैं कि उस वक्त के प्रधानमंत्री मतलब मनमोहन सिंह को कुछ नहीं पता, उन्हें तो महंगाई का एम भी नहीं आता है। साथ ही वो बता रहे हैं कि कांग्रेस पार्टी में बहुत अहंकार है, इसलिए वो महंगाई के बारे में कुछ नहीं बोलती। गरीब मर रहे हैं तो मरने दो, बच्चे भूख से रात रात भर रोते हैं, गरीबी से भूखमरी से माँ अपने बच्चों को देखकर रोती है, लेकिन इन नेताओं को कुछ नहीं दिखता। महंगाई इतनी बढ़ गई है कि सरकार में सब परेशान है, ऐसा कहना था हमारे प्रधानमंत्री का जब कांग्रेस की सरकार थी। लेकिन अब क्या हाल है महंगाई का, प्रधानमंत्री जी जरा इस पर भी गौर कीजिए। जिससे लगातार महंगाई बढ़ती जा रही है, गरीबों की जेब खाली हो रही है, उस पर आपका क्या कहना है? पिछली सरकारों को तो आप खूब कोसते हैं कि उन्होंने गरीबों के लिए कुछ नहीं किया, लेकिन आपकी सरकार को भी तो आठ साल के करीब हो गए हैं। आपकी सरकार ने क्या किया अभी तक लोगों के लिए? बस अपने पूंजीपति दोस्तों को फायदा पहुंचाया है, सब चीजों का निजीकरण कर दिया है, जनता महंगाई में पिसती जा रही है, लेकिन आप तो अपनी झूठी वाहवाही लूटते फिर रहे हैं और लोगों को और ज्यादा गरीबी की ओर धकेल रहे हैं। खैर, आपकी इस वीडियो पे क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और बाकी खबरों के लिए देखते रहिए National Dastak.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।